नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Objective Center पर। जैसा कि आपको पता होगा कि बार्क का एग्जाम होने जा रहा है nurse a का 9 जनवरी 2022 को, ठीक। और ये जो आपका स्टेज फर्स्ट होगा, जो आपका प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा स्टेज फर्स्ट वाला, ये आपका मॉर्निंग शिफ्ट में होगा और जो शाम के शिफ्ट रहेंगे उसमें आपका Advanced Test यानी कि Stage-2 का पेपर कराया जाएगा, ठीक। तो इसमें हम लोग पेपर फर्स्ट का वीडियो देख लेते हैं। तो देखिए ये जो हमारा पेपर है ये हमारा npcil का पेपर है, ठीक। और सेम इसी एग्जाम पैटर्न पर आपका पूछ रहता है, बार्क का हो या फिर हैवी वाटर बोर्ड का हो या फिर आपका कोई भी हो, जो भी आपका आता है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंतर्गत सभी के एग्जाम पैटर्न और सिलेबस सेम होता है, ठीक। तो देखिए ये हमारा जो पेपर है ये हमारा npcil का है और इसी तरह से आपका बार्क में भी आएगा, हैवी वाटर बोर्ड में भी आएगा। फिर इसके बाद अगर आप लोग AMD का अगर देने जा रहे हैं अगर नर्सिंग का, तो उसमें भी वही सेम पैटर्न है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए, या फिर IGCR का पेपर देने जा रहे हैं तब भी आपका एग्जाम पैटर्न सेम होने वाला है। तो यहाँ पर देखिए जो समय आपको निर्धारित किया जाएगा स्टेज फर्स्ट के लिए आपका 60 मिनट का आपको समय दिया जाएगा। और इसके बाद ये यहाँ पर जो अधिकतम अंक रहेगा वह 150 नंबर का रहेगा, यानी कि क्वेश्चन तीन तीन नंबर के रहेंगे। और जो आपको स्टेज फर्स्ट के यहाँ पर सिलेबस है, यहाँ पर देख सकते हैं, मैथ के यहाँ पर 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, विज्ञान के 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 10 क्वेश्चन आपको सामान्य जानकारी के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये आपका है प्री टेस्ट, यानी कि आपको सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का ये रहता है, ठीक। तो देखिए यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है preliminary paper for nurse A या pathology laboratory technician, scientific assistant B का, ये मैथ का भाग है। अब देखिए मैथ का भाग यहाँ पर मोबाइल से सॉल्व कराना संभव नहीं है, तो मैथ का पेपर हम आपको बाद में दिखा देंगे। लेकिन क्या है कि सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं विज्ञान का। तो विज्ञान का देख लेते हैं किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए 21 नंबर का यहाँ पर क्वेश्चन है कि which of the following gas is not found in air, यानी कि हवा में कौन सी गैस नहीं पाई जाती है। तो ऑप्शन है हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और हीलियम। तो देखिए हवा क्या है कि कई गैसों के मिश्रण होती है और ये हवा में जो जो गैसें पाई जाती हैं उसमें मुख्यतः रहता है ऑक्सीजन रहता है, नाइट्रोजन रहता है और हीलियम, ये तीनों गैसेज पाई जाती हैं, जबकि हाइड्रोजन नहीं पाया जाता है, ठीक। अगर हाइड्रोजन पाया जाता तो ये क्या होता है, ज्वलनशील हो जाती है, ठीक, इसलिए हाइड्रोजन नहीं पाया जाता है, ठीक। तो 21 के यहाँ पर ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। कौन सी गैस नहीं पाई जाती हवा में, तो हाइड्रोजन गैस नहीं पाई जाती है हवा में। अगला है PB is the chemical symbol of, तो पीबी किसका रासायनिक प्रतीक है, तो आपको भी पता होगा कि जो पीबी होता है ये प्रतीक होता है आपका लेड का। पीबी को हम लोग बोलते हैं सीसा या लेड। पोटेशियम का होता है हमारा के, चांदी होता है हमारा एजी, लोहा होता है एफई, ठीक, ये हो गया।
देखिए यहाँ पर 23 नंबर क्वेश्चन है, एलपीजी कंसिस्ट ऑफ मेनली, जो एलपीजी गैस होता है उसमें मुख्यतः कौन-कौन से गैसों को मिश्रण होते हैं। तो देखिए एलपीजी गैस जो होता है, ये जो गैसों का मिश्रण रहता है उसमें ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होता है, ठीक। तो एलपीजी मुख्यतः जो होता है वह ब्यूटेन और प्रोपेन होता है, ठीक। ये हो गया। अब अगला क्वेश्चन है हमारा 24 नंबर का, if G is the universal gravitational constant, capital M is the mass of the planet, R is the radius of the planet, then escape velocity of the object to leave the planet surface will be. यदि जी सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक है, यम ग्रह का द्रव्यमान है और आर ग्रह का अर्धव्यास है, तो ग्रह के सतह से कोई वस्तु का पलायन वेग कितना होगा। देखिए इसका जो फार्मूला निकल कर आता है वो निकल कर आता है कि under root two G M upon R, ठीक, यानी कि under root two G M by R, यही आता है इसका एस्केप वेलोसिटी का मान, ठीक। तो ये हो गया आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा 24 का ए। अब देखिए यहाँ पर 25 नंबर क्वेश्चन है, the weight of an object is, किसी वस्तु का भार क्या होता है। तो देखिए किसी वस्तु का जो भार होता है ये ध्रुवों पर अधिकतम होता है, ठीक, तो ध्रुवों पर अधिकतम होता है और जो भूमध्य रेखा पर वह न्यूनतम होता है, ठीक। तो 25 के यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, कि किसी वस्तु का भार जो होता है the weight of an object is maximum at the poles, ध्रुवों पर किसी वस्तु का भार ज़्यादा होता है और भूमध्य रेखा पर सबसे कम होता है, ठीक। तो इसे आपको याद रखना है। 26 नंबर क्वेश्चन है, if a gas is compressed to half of its original volume at 27 degree Celsius, to what temperature should it be heated to take it occupy its original volume. यदि किसी गैस को 27 डिग्री सेल्सियस पर अपने मूल आयतन के आधे में संकुचित किया जाता है तो इसका मूल आयतन प्राप्त करने के लिए किस तापमान पर गर्म करना होगा। तो मूल आयतन प्राप्त करने के लिए किस तापमान पर गर्म करना होगा। तो यहाँ पर देखिए, अब देखिए इसको सॉल्व करने के लिए हमें भी पता है कि ये सब जो भी काम किए जा रहे हैं इसमें कहा गया है कि 27 डिग्री सेल्सियस। अब देखिए यहाँ पर जो टी वन का मान दिया है ये दिया है 27 डिग्री सेल्सियस। अब 27 डिग्री सेल्सियस को जो हम लोग केल्विन में बदलेंगे तो इसमें हम लोग 273 ऐड कर देते हैं, ठीक। तो 273 जब हम लोग ऐड करेंगे तो ये हमारा 300 केल्विन आ जाएगा, ठीक। तो ये हो गया हमारा टी वन का मान। अब यहाँ पर आयतन कह रहा है, आयतन क्या है, आधा है, यानी कि जो वी वन का मान है ये अगर अब आयतन वी मान लेते हैं तो we by two है, ये हमारा वी वन का मान है। कह रहा है यहाँ पर कि मूल आयतन प्राप्त करने के लिए यहाँ पर यानी कि we to का मान यहाँ पर दिया है वी, ठीक। किस तापमान पर गर्म करना होगा, यानी कि यहाँ पर कहा है कि टी टू का मान क्या होगा। तो हमें भी पता है दोस्तों कि वी जो प्रोपोर्शनल होता है वह टी के समानुपाती होता है, ठीक। तो यहाँ पर हम लोग फार्मूला यूज करेंगे या फिर T V one upon V two equal to T one upon T two, ठीक। तो V one upon V two equal to T one upon T two. तो इस फार्मूले का जब हम लोग यूज करेंगे तो यहाँ पर देखिए, या फिर T one upon T two equal to V one upon V two रख लें, बात वही है सेम। तो यहाँ पर सत्ताईस डिग्री सेल्सियस जो था इसको हम लोग निकाले थे, कितना था ये हमारा तीन सौ केल्विन में आया था। टी टू का मान हमें ज्ञात करना है तो टी टू का मान ये हम टी टू लिख दिए। वी वन का मान कितना था तो we by two था, ठीक, we by two हो गया। और इसको नीचे क्या होगा हमारा we to, we to का मान कितना था हमारा वी ही था, तो वी से ये we cut जाएगा। अब देखिए यहाँ पर टी टू का मान कितना आ जाएगा, छः सौ केल्विन आ जाएगा, ठीक। तो इसको जब हम लोग गुणा करेंगे तो टी टू इक्वल टू कितना आ जाएगा हमारा छः सौ केल्विन आ जाएगा। अब छः सौ केल्विन जो है इसको अगर हम लोग डिग्री सेल्सियस में बदलेंगे तो इसमें से हम लोग दो सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस माइनस कर देंगे, तो यहाँ पर छः सौ में से हम लोग माइनस दो सौ तिहत्तर घटाएंगे तो ये हमारा तीन सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस आ जाएगा। तो तीन सौ सत्ताईस degree Celsius option number A correct हो जाएगा, ठीक। तो ये हो गया हमारा छब्बीस का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है which one of the following type of the waves are used in a night vision apparatus. Night vision उपकरण में निम्न में से कौन सी तरंगों का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है radio waves, microwaves, infrared waves, none of the none of these. तो देखिए नाइट विजन उपकरण में जो तरंगें यूज की जाती हैं वह तरंगें रहती हैं इंफ्रारेड रेज। तो इंफ्रारेड वेव यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा सत्ताईस का सी। अब देखिए यहाँ पर अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, in an atomic nucleus proton and neutron are confined together by which force. कह रहे एक परमाणु नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एक साथ किस बल के द्वारा बद्ध होते हैं? तो देखिए प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो नाभिक के अंदर स्थित होते हैं उसमें जो बल लगता है जिसके कारण वो आपस में रहते हैं तो वो रहता है हमारा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रोचुंबकीय बल लगता नहीं है, कमजोर बल ये भी नहीं है, गुरुत्वाकर्षण बल ये भी नहीं है, वहाँ पर क्या लगता है नाभिकीय बल लगता है, ठीक। तो नाभिकीय बल के कारण प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एक साथ बंधे होते हैं, ठीक। तो यहाँ पर इसका अट्ठाईस का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, an object of mass of ten K G is moving at a velocity of three metre per second, the kinetic energy of the object in joule. दस किलोग्राम द्रव्यमान का एक वस्तु तीन मीटर पर सेकंड की गति से चल रहा है, वस्तु की गतिज ऊर्जा जूल में कितनी होगी? तो देखिए गतिज ऊर्जा यानी कि काइनेटिक एनर्जी के इक्वल टू होता है हाफ एम वी स्क्वायर होता है, ठीक। तो इस फार्मूले का जब हम लोग यूज करेंगे तो यहाँ पर एक बटा दो हो जाएगा, एम का मान कितना है दस किलोग्राम, we का मान कितना दिया है तीन दिया है, तीन का स्क्वायर करेंगे ये तो यहाँ से दो से काटेंगे तो ये हमारा पाँच आ जाएगा। अब यानी कि पाँच गुणे और तीन का स्क्वायर करेंगे तो ये नौ, तो पाँच नौ पैंतालीस, पाँच इंटू नौ करेंगे तो कितना होएगा फोर्टी फाइव। तो ट्वेंटी नाइन का बी आंसर यहाँ पर फोर्टी फाइव यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी नाइन का बी, मीटर प्रति सेकंड में आ जाएगा, सॉरी जूल में आ जाएगा ये फोर्टी फाइव जूल। तीस नंबर क्वेश्चन है, which of the following is not the characteristic show by the hydrogen. निम्नलिखित में से कौन सा हाइड्रोजन द्वारा दिखाया गया गुण नहीं है? देखिए हाइड्रोजन द्वारा दिखाया गया जो गुण नहीं है वो हमारा रहता है the supports, it supports combustion, यानी कि यह दहन का समर्थन करता है, यही हाइड्रोजन का गुण नहीं है। ठीक, बाकी यह हवा में जलता है, ये बात सही है, हवा में जलता है। ठीक, यह आसानी से फ्लोरीन और क्लोरीन के साथ जुड़ती है, ये भी सही है। यह हाइड्राइड बनाने वाली लगभग सभी धातुओं के साथ जुड़ती है, ये भी सही है। तो जो गुण नहीं हाइड्रोजन का कि यह दहन का समर्थन करता है, यही नहीं है। ठीक, देखिए यहाँ पर थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, the speed of light with raise in the temperature of the medium. माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ गति के प्रकाश पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो देखिए माध्यम के तापमान में वृद्धि के साथ प्रकाश की गति जो होती है वह क्या करती है कि do not change, यानी कि परिवर्तित नहीं होती है। तो माध्यम का तापमान चाहे बढ़ाया जाए या घटाया जाए, जो प्रकाश की गति होती है वह फिक्स रहती है, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जो होता है हमारा तीन गुणे दस के घात आठ मीटर प्रति सेकेंड, यही हमारा फिक्स रहता है। ठीक, इसलिए माध्यम के तापमान में चाहे वृद्धि हो तो उस पर प्रकाश की गति का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ठीक, तो यहाँ पर ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, थर्टी वन के आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, what is the chemical name of the baking soda. Baking soda का रासायनिक नाम क्या होता है? तो देखिए बेकिंग सोडा का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट जो होता है N A H C O three होता है, यही होता है हमारा सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक, सोडियम कार्बोनेट क्या होता है? तो सोडियम कार्बोनेट होता है हमारा N A two C O three होता है, ये हो गया। ठीक, अब देखिए यहाँ पर तैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, what has maximum density at which temperature. Water has maximum density at which temperature, यानी कि पानी का तापमान किस पर अधिकतम घनत्व प्राप्त करता है, यानी कि किस तापमान पर पानी का घनत्व सबसे ज़्यादा होता है, यही आपको बताना है। तो देखिए जो पानी का घनत्व होता है जिस टेम्परेचर पर सबसे ज़्यादा होता है वो रहता है आपका चार डिग्री सेल्सियस पर। तो चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का जो घनत्व होता है वह सबसे ज़्यादा होता है, लेकिन अगर बात करें आयतन का तो आयतन सबसे कम होता है। तो चार डिग्री सेल्सियस पर घनत्व जो होगा वह अधिकतम होगा, लेकिन जो आयतन होता है वह सबसे कम होता है। तो ये अभी क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि किस तापमान पर पानी का घनत्व सबसे ज़्यादा होता है, तो चार डिग्री सेल्सियस। और दूसरा क्वेश्चन पूछेगा किस तापमान पर पानी का आयतन सबसे न्यूनतम होता है तो होता है चार डिग्री सेल्सियस। ठीक, देखिए यहाँ पर चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, the most important ore of the aluminium is. Aluminium का जो अयस्क कौन सा होता है? तो देखिए एल्युमिनियम का जो सबसे महत्वपूर्ण अयस्क होता है वो रहता है हमारा बॉक्साइट। बॉक्साइट होता है हमारा A L two O three. ठीक, तो A L two O three रहता है हमारा बॉक्साइट, इसी से एल्युमिनियम का निष्कर्षण किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर गैलेना जो है ये हमारा लेड यानी कि सीसा का है, तो इस गैलेना जो होता है ये हमारा होता है पीबीएस। इससे हम लोग क्या निकालते हैं, लेड या सीसा का निष्कर्षण करते हैं। ये जो गैलेना है यह सीसे का अयस्क है या लेड का अयस्क है। ठीक, अब देखिए थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, when a light passes from one medium to another medium which one of the following does not change. जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में गुजरती है तो निम्नलिखित में से क्या परिवर्तित नहीं होता है? तो देखिए जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में गुजरती है तो जो परिवर्तित नहीं होता है वो रहता है हमारा कि फ्रीक्वेंसी, यानी कि जो आवृत्ति होता है वह परिवर्तित नहीं होता है। चाहे प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम से जब गुजरता है तो वह आवृत्ति चेंज नहीं होती है, जबकि इंटेंसिटी यानी कि गहनता, वेवलेंथ और वेलोसिटी ये सब चेंज हो जाते हैं। ठीक, थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, a pendulum is taken to moon its time period will. चंद्रमा पर एक दोलक ले जाया जाता है तो इसकी समय अवधि क्या होगी? तो देखिए चंद्रमा पर यदि दोलक को ले जाया जाता है तो जो इसकी समय अवधि होती है वह क्या होती है, बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है? जो क्योंकि उसका जो प्रभावी लंबाई होता है, यहाँ पर देखेंगे इक्वल टू क्या होता है, two pi under root L by G होता है। ठीक, अब यहाँ पर जी का मान जो होता है ये क्या है कि चंद्रमा पर क्या होता है कि जी बाई सिक्स होता है पृथ्वी का, तो जी बाई सिक्स यानी कि ऊपर सिक्स हो जाएगा, तो यानी कि यहाँ पर जो टी का मान आएगा वो हमारा ज़्यादा आएगा, तो यानी कि जो यहाँ पर दोलन काल ये हमारा टी रहता है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हमारा बढ़ जाएगा, यानी कि जो दोलन अवधि है या समय अवधि है वह बढ़ जाएगी। ठीक, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं टी इक्वल टू टू पे under root L by G होता है, यानी कि अंडर रूट सिक्स गुना पृथ्वी की अपेक्षा बढ़ जाएगा। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, Wheatstone bridge is used for accurate measure of measurement of. Wheatstone bridge किसका सटीक मापन के लिए उपयोग किया जाता है? तो देखिए व्हीटस्टोन ब्रिज जो यूज किया जाता है यह किया जाता है प्रतिरोध को मापने के लिए, यानी कि रेजिस्टेंस यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A. Thirty eight number question है, the change of frequency of sound of a moving object with respect to observer is known as. पर्यवेक्षक के संदर्भ में एक चलती वस्तु की ध्वनि की आवृत्ति में परिवर्तन के रूप में किसे जाना जाता है? ऑप्शन है पिल्टियर प्रभाव, रमन प्रभाव, डॉपलर प्रभाव, क्रॉम्पटन प्रभाव। तो देखिए पर्यवेक्षक के संदर्भ में एक चलते हुई वस्तु की ध्वनि में जो भी आवृत्ति में परिवर्तन आता है इसे हम लोग जानते हैं डॉपलर प्रभाव के नाम से। तो डॉपलर प्रभाव के नाम से हम लोग उसे जानते हैं। तो यहाँ पर डॉपलर प्रभाव ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। जो भी ट्रेनें होती हैं, जब ट्रेनें दूर होती हैं तो हमें धीमी सुनाई देती हैं उसकी सीटी, और जब वो ट्रेनें हमारे तरफ आती हैं तो उसकी जो सीटी होती है वह हमें तेज सुनाई देती है, ये भी जो घटना घटती है यह भी डॉपलर प्रभाव के कारण ही घटती है, क्योंकि इसमें आवृत्ति में परिवर्तन जो भी होता है चलती वस्तु में, ये सब हम लोग ज्ञात करते हैं डॉपलर प्रभाव से। ठीक, देखिए यहाँ पर थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, द एवोगाड्रो नंबर इज, जो एवोगाड्रो संख्या है उसका मान कितना होता है? तो देखिए एवोगाड्रो संख्या का मान होता है छः दशमलव जीरो दो दो एक चार गुणे दस का पावर तेईस होता है। ठीक, देखिए चालीस नंबर क्वेश्चन है, which of the following chemical is used for ripening of fruits, फलों को पकाने के लिए कौन सा रसायन का उपयोग किया जाता है? तो देखिए फलों को पकाने के लिए जो रसायन यूज किया जाता है वह किया जाता है कैल्शियम कार्बाइड का प्रयोग किया जाता है। तो आपको भी पता होगा कि कार्बाइड का प्रयोग हम लोग अपने देहातों में जो यूज करते हैं आम को पकाने के लिए या फिर कोई भी चीज़ हो पकाने के लिए हम लोग कार्बाइड का यूज करते हैं। ठीक, तो इसलिए वो क्या रहता है हमारा कैल्शियम कार्बाइड ही रहता है जो कि हम लोग फलों को पकाने के लिए यूज करते हैं। ठीक, ये हो गया। देखिए यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है, जनरल अवेयरनेस का यहाँ पर पोर्शन आ गया है। कह रहे in recent past very large number of people fled from Myanmar, name of the state of the Myanmar from where they left their country. हाल ही में म्यांमार से बड़ी संख्या में लोग देश छोड़कर गए, म्यांमार के उस राज्य का नाम बताएँ जहाँ से इन्होंने देश छोड़ा। तो देखिए ये जो देश छोड़े थे ये थे राखीन के, तो राखीन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा option. Capital of Belgium is, Belgium की राजधानी क्या है? तो देखिए बेल्जियम की जो राजधानी है यह है आपका ब्रुसेल्स। तो बेल्जियम की राजधानी क्या है? Brussels. The chief minister of Sikkim is, Sikkim के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो देखिए जिस समय क्वेश्चन पूछा गया था उस समय सिक्किम के जो मुख्यमंत्री थे वह थे पवन कुमार चामलिंग, पी के चामलिंग थे। ठीक, लेकिन वर्तमान में जो इस समय है सिक्किम के मुख्यमंत्री वो हैं प्रेम सिंह तमांग। तो प्रेम सिंह तमांग क्या है, वर्तमान में सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं। लेकिन ये जो क्वेश्चन है ये हमारा 2018 में ये पेप 2018 का ये पेपर है, तो ये था 28 अगस्त 2018 का ये पेपर था। तो उस समय जो थे मुख्यमंत्री सिक्किम के वह पवन कुमार चामलिंग थे, लेकिन जो वर्तमान में है वह प्रेम सिंह तमांग है। ठीक, इसे आप लोग याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर चौवालीस नंबर का क्वेश्चन है कि question being raised regarding rifle deal between India and France, what is the Rafales basically. यानी कि यहाँ पर कहा गया है कि भारत और फ्रांस के बीच राइफ-, राइफल सौदे के संबंध में प्रश्न उठाया जा रहा है, मूल रूप से राइफल क्या है? तो देखिए राइफल जो है ये जो होता है ये रहता है लड़ाकू विमान, यानी कि फाइटर प्लेन है। ठीक, राइफल। पैंतालीस number question, name of the Thailand cave where its junior soccer team got trapped recently. Thailand के गुफा का नाम क्या है जहां पर इसकी जूनियर फुटबॉल टीम ने हाल ही में फंस गई थी? तो इसका नाम है थामलुंग। तो थामलुंग या थामलुआंग यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, which port of Sri Lanka has handed over the Chinese company to pay its debt. Sri Lanka के किस बंदरगाह को चीनी कंपनी को अपना कर्ज चुकाने के लिए सौंप दिया है? तो ये जो है ये है आपका हम्बनटोटा बंदरगाह जो है श्रीलंका का, वह क्या है कि दे दिया है चाइना को, क्योंकि इन्होंने चाइना से कर्ज ले रखा था, उसी कर्ज को चुकाने के लिए श्रीलंका ने हम्बनटोटा बंदरगाह को चाइना को दे दिया है। ठीक, देखिए यहाँ पर सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, which river passes over Ujjain city. कौन सी नदी उज्जैन शहर से गुजरती है? तो देखिए उज्जैन जो है सिटी है, यह है आपका सिप्रा नदी के किनारे। तो उज्जैन यहाँ पर सिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। ठीक, देखिए यहाँ पर है अगला क्वेश्चन कि FIFA 2018 world cup winner country कौन है? तो जो फीफा 2018 विश्व कप विजेता जो देश है वो है फ्रांस। ठीक, उनचास नंबर क्वेश्चन है, which indigenously developed missile has longest range. किस स्वदेश विकसित मिसाइल की सबसे लंबी मारक क्षमता है? तो ये जो सबसे लंबी मारक क्षमता है वह अग्नि की है। पचास number question, where the headquarter of International Labour Organisation is situated. अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? देखिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का जो मुख्यालय स्थित है वह जिनेवा में स्थित है। तो ये दोस्तों हो गया हमारा जनरल साइंस और जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन। अब हम लोग देखेंगे मैथ के क्वेश्चन। मैथ के क्वेश्चन आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ से मोबाइल से पढ़ा रहा हूँ तो मोबाइल पे ये सब सॉल्व कराना संभव नहीं है। देखिए यहाँ पर कहा गया है कि दिए गए श्रृंखला में अगली कौन सी संख्या आएगी। तो यहाँ पर देखिए कह रहा है दो, दो का यहाँ पर आधा कर दिया गया है, एक, एक का आधा यहाँ पर हो जाएगा तो आधा। अब आधा का भाई जब आधा करेंगे तो ये एक चौथाई, फिर इसके बाद ये कितना आ जाएगा, एक चौथाई का आधा करेंगे तो एक बटे आठवां हिस्सा आ जाएगा। तो वन का यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा, वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला, वन बाई एट। ठीक, अब देखिए यहाँ पर है दूसरा question, what number shall come in the next series. तो यहाँ पर देखिए कहा गया है कि इसमें अगली संख्या कौन सी आएगी। तो यहाँ पर देखिए कह रहा है बाईस, और यहाँ पर देखिए बाईस के बाद यहाँ पर एक अंक छोड़ेंगे तो तेईस, तेईस के बाद हमारा क्या रहा है चौबीस, चौबीस के बाद एक अंक और छोड़ेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा पच्चीस। तो बाईस के बाद हमारा तेईस आया, तेईस के बाद चौबीस, चौबीस के बाद पच्चीस आ जाएगा। ठीक, और बाकी ये संख्या देख एक के बाद बाईस, इक्कीस के बाद बाईस, बाईस के बाद तेईस आ रहा है, इसके बाद इसके आगे जो आता है वो हमारा चौबीस आता। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा पच्चीस। तो टू का यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, अब देखिए यहाँ पर तीसरा है कि लाग टेन, लाग बेस टेन है, इसके बाद हंड्रेड है, सॉरी हंड्रेड क्या थाउजेंड है। तो यहाँ पर देखिए इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, अगर लाग दस है, अब यहाँ पर एक हज़ार जो है इसको हम लोग टेन टू पावर थ्री लिख सकते हैं। ठीक, अब हमें भी पता है log M power N equal to होता है एन लाग एम, तो हमें भी पता है देखिए ये जो होता है हमारा log M power N equal to होता है एन लाग एम होता है। तो इस फार्मूले से जब हम लोग इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारा क्या आ जाएगा, three log base ten into ten. और हमें भी पता है कि ये जो लाग टेन का मान होता है, ये इसका मान होता है हमेशा एक होता है। लाग दस का मान कितना होता है, एक होता है। तो यहाँ पर तीन का गुणा एक में आ जाएगा तो तीन आ जाएगा आंसर। तो थ्री का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब चौथा क्वेश्चन है कि the straight line of equation y equal to x plus five is inclined by dot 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 with x axis, यानी कि y equal to x plus five समीकरण जो सरल रेखा एक्स अक्ष के साथ कितने अंश का झुकाव है। तो यहाँ पर देखिए जो झुकाव होता है ये आपका झुकाव होगा 35 डिग्री। कैसे होगा, तो देखिए यहाँ पर जो दिया है y equal to x plus five दिया है, तो इसमें आप अगर सरल रेखा का अगर इक्वेशन पता होगा कि y equal to होता है एम एक्स प्लस सी होता है, ठीक। तो एम एक्स प्लस सी होता है, जहाँ पर एम होता है यही हमारा झुकाव या प्रवणता होता है, और यही क्या होता है एम। एम इक्वल टू अब पता चल गया, इससे जब हम इस समीकरण के से तुलना करेंगे तो एम इक्वल टू क्या है, यहाँ पर वन मिलेगा। जब हम लोग तुलना करेंगे y equal to m x plus c से, तो यहाँ पर x के पास में क्या मिलेगा, x के साथ एक छुपा हुआ है तो m का मान एक हो जाएगा। अब m जो होता है ये हमारा होता है टेन थीटा के बराबर, तो टेन थीटा इक्वल टू हो जाएगा वन। अब टेन कितने अंश का मान एक होता है, तो टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर है कि if the clock show seven o'clock in the morning then through how many degree will be hour hand rotate when the clock show three o'clock at the afternoon. अगर घड़ी सुबह सात दिखाती है और दोपहर में घड़ी तीन बजे दिखाए जाने पर घंटे का कांटा कितनी डिग्री घूमेगा, तो ये डिग्री घूमेगा 240 डिग्री। तो फाइव का यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए अगला है if the difference between a two digit number and the number obtained by the interchanging the place of its digit is 45, if the sum sum of the digit is 11 then find the number. दो अंकों की संख्या और उसके अंकों के स्थान को आपस में बदल करके प्राप्त संख्या के बीच का अंतर 45 है। यदि दो अंकों की जोड़ 11 है तो संख्या बताइए। तो देखिए दो अंकों का जोड़ 11 है, तो यहाँ पर देखिए छः पाँच ग्यारह हो जाएगा, सात चार ग्यारह होगा, आठ तीन ग्यारह, नौ दो ग्यारह हो जाएगा। लेकिन कह रहे हैं अंतर कितना आएगा, 45 का अंतर आना चाहिए। तो 45 का अंतर जब हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर देखिए 83 जो है इसका जब हम लोग अंतर करेंगे तो 83 ये है, जब इसका अंक बदलेंगे तो ये 38 आएगा। तो 83 और 38 के बीच का अंतर कितना आएगा, 45 आएगा। तो ऑप्शन से इस तरह से आप अपना चेक कर सकते हैं। तो 83 यहाँ पर करेक्ट आंसर आ जाएगा। सातवां क्वेश्चन है the cube root of zero point zero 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 six four is. अब देखिए यहाँ पर कह रहा है इतने का घनमूल क्या होगा। घनमूल की बात क्या है, तो यानी कि यहाँ पर जो चौंसठ है सबसे पहले इसका घनमूल कितना आएगा, तो चार आएगा। अब देखिए यहाँ पर कितने अंक पर दशमलव है, तो दो दो चार दो छः अंक पर दशमलव है, तो जो घनमूल निकालेंगे तो हमारा दो अंक पे दशमलव आएगा। तो ये हमारा कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव जीरो जीरो चार, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो सेवन का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फोर।
ठीक, अब देखिए आठवां क्वेश्चन है यहाँ पर, if x minus y equal to then the what is the value of x cube minus y cube minus three x y. X minus y equal to one है तो x cube minus y cube minus three x y का मान कितना होगा? तो देखिए इसका जो मान आएगा वो आएगा आपका एक आ जाएगा। नौवां question, find the inconsistent number out among the following. तीन पाँच ग्यारह चौदह और सत्रह है, तो निम्नलिखित में से असंगत संख्या का पहचान करें। तो यहाँ पर जो असंगत संख्या है वो है चौदह है, ठीक, क्योंकि यहाँ पर जो भी तीन है पाँच है ग्यारह और सत्रह ये सब विषम संख्या है, जो चौदह ये हमारा सम संख्या है। देखिए यहाँ पर दस नंबर का क्वेश्चन है, a train travelling at the speed of thirty metre per second crosses six hundred metre long platform in thirty second, find the length of the train. तीस मीटर पर सेकंड पर चल रही एक ट्रेन 600 मीटर लंबे प्लेटफार्म को 30 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की लंबाई क्या होगी? तो देखिए यहाँ पर जो ट्रेन की लंबाई निकल कर आएगी वो निकल कर आएगा 300 मीटर। आसान सा क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पर लंबाई है यानी कि निकाल लेंगे आपका तो आ जाएगा, ज़्यादा कुछ टफ नहीं है। यहाँ पर छः सौ पचहत्तर दशमलव चार पाँच छः गुणे बारह दशमलव चार नौ दो गुणे पचपन दशमलव छः सात एक है। इसके जब हम लोग मल्टीपल करेंगे तो ये हमारा तेरह सौ इकहत्तर आ जाएगा। देखिए यहाँ पर बारह नंबर क्वेश्चन है कि एक बंदर एक चौदह मीटर ऊंचा फिसलन खंभा चढ़ाने की कोशिश करता है। पहले वह एक मिनट में दो मीटर चढ़ता है, फिर अगले ही मिनट में एक मीटर फिसल जाता है। अगर वह इस तरह आगे बढ़ता रहता है तो शीर्ष तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? तो ये समय आप लगेगा पच्चीस मिनट का, ठीक। तेरह नंबर क्वेश्चन है, दसम ऑफ यानी कि आठ हज़ार रुपये की राशि दो वर्षों में अठासी सौ बीस रुपये हो जाएगी तो चक्रवृद्धि ब्याज दर कितना होगा? तो चक्रवृद्धि ब्याज दर जो आएगा यह पाँच परसेंट आएगा। चौरासी वाई जीरो इक्कीस की संख्या ग्यारह से विभाजित है तो वाई का मान क्या होगा? तो ग्यारह से जो अगर ये विभाजित है तो इसका जो मान निकल कर आएगा वो आएगा छः आएगा, ठीक। देखिए ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि यदि पचास संतरों का लागत मूल्य चालीस संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत कितना होगा? तो लाभ प्रतिशत निकल कर आएगा आपका पच्चीस परसेंट। एक मेज का क्रय मूल्य, सोलह नंबर क्वेश्चन है, एक मेज का क्रय मूल्य बत्तीस सौ रुपया है। एक व्यापारी उसके विक्रय से पच्चीस प्रतिशत का लाभ बनाता है। विक्रय के समय पर वह अंकित मूल्य पर बीस परसेंट की छूट की घोषणा करता है। अंकित मूल्य कितना होगा? तो अंकित मूल्य होगा पाँच हज़ार रुपये। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, एक जनवरी उन्नीस सौ एक को कौन सा दिन था? तो एक जनवरी उन्नीस सौ एक को जो दिन था वो था ट्यूसडे। अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर, दीवार के साथ लगी एक सीढ़ी का उन्नयन कोण साठ डिग्री है और सीढ़ी पर पैर दीवार से चार दशमलव छः मीटर दूर है, तो सीढ़ी की लंबाई कितनी होगी? तो सीढ़ी की लंबाई आएगी नौ दशमलव दो मीटर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, ए टाइप के छः पंप सात दिनों में एक टैंक भर सकते हैं और बी टाइप के पंप दो अट्ठारह दिनों में समान टैंक को भर सकते हैं। ए टाइप पंप और बी टाइप पंप की क्षमता का अनुपात कितना होगा? इसका जो अनुपात अगर आप लोग निकालेंगे तो ये निकल कर आएगा छः अनुपात सात। आप लोग इसे सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक। बीस नंबर क्वेश्चन, एक ट्रेन बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से स्टेशन एक्स से स्टेशन वाई तक यात्रा करती है और तीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से लौटती है, तो कुल यात्रा की औसत गति किलोमीटर प्रति घंटा में कितनी होगी? तो ये निकल कर आपका आएगा, जब सॉल्व करेंगे तो ये चौबीस आएगा। तो दोस्तों ये था पेपर जो कि ऑफिशियल आंसर की जो भी था उसके द्वारा हमने प्रोवाइड किया आपको आंसर। इसी तरह से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे बार्क में या फिर npcil में या फिर IGCR का पेपर देने जा रहे हो या फिर हैवी वाटर बोर्ड का देने जा रहे हैं या फिर न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स का पेपर देने जा रहे हो नर्सिंग का। तो इसी तरह से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि ये सब है जो भी होते हैं ये सब डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के ही सारे के सारे विभाग हैं और इसका सब कुछ एग्जाम पैटर्न और सिलेबस और इस सिलेक्शन प्रोसेस सबका सेम होता है। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और इसका जो Advanced Test है आज ही हम वीडियो अपलोड कर देंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां से देख लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.